वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मेरा नाम जावेद आलम है। जी मुर्गी का पैर खाना जायज़ है कि हराम है? थोड़ा ये रिकॉर्डिंग में ये जवाब चाहिए।
ये हमारे जावेद आलम भाई हैं, इनका सवाल ये है कि मुर्गी का पैर खा सकते हैं कि नहीं। पाया, शायद पाए के बारे में ये सवाल कर रहे हैं, murgi ke paaye के बारे में पैर खा सकते कि नहीं। बिल्कुल खा सकते हैं, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। असल इसका खाना जायज़ है। अब जो इस चीज़ को कहे कि ये पैर या पाया नहीं खा सकते हैं तो उसकी ज़िम्मेदारी कि कोई दलील पेश करे। अगर वो दलील नहीं पेश कर सकता है तो जिस दलील से मुर्गी जायज़ है उसी दलील से यह भी जायज़ है। जानवरों में माकूलात में क्या क्या हराम है वो कुरान और हदीस में बता दिया गया है। या तो नाम लेकर नामज़द जानवरों को हराम किया गया है या उसूली तौर पे हराम किया गया है। तो अगर कोई जानवर उस नामज़द फहरिस्त में नहीं आता है या उसूलों की ज़द में नहीं आता है तो फिर उसको खा सकते हैं। और फिर उसका कोई भी पार्ट हो, जानवर का कोई भी पार्ट हो, जब जानवर खा सकते हैं तो उसका वो पार्ट भी खा सकते हैं। उसके जवाज़ के लिए अलग से दलील की ज़रूरत नहीं, इल्ला है कि कोई दलील हो। तो हमारी मालूमात में ऐसी कोई दलील नहीं है कि मुर्गी का पाया नहीं खा सकते, खा सकते, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। उम्मीद है कि आपका जवाब मिल गया होगा।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें। iPlus TV को जरूर डोनेट करें।